हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, हैप्पी फील कर रहे होंगे, अच्छा सोच रहे होंगे। सो, आज की जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ वो ये चेक करने के लिए इस वक्त, अभी इस वक्त आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं। आपके पर्सन पर्सन ही कोई भी हो सकते हैं, आपके पार्टनर लड़का लड़की कोई भी हो सकते हैं। ध्यान रखना रीडिंग जनरल है, ज़रूरी नहीं कि रिजोनेट कर जाए, मोस्ट ऑफ the time कर ज़रूर जाती है, ठीक है। एंड collective reading होगी ये, जिसमें हम चेक करेंगे कि वो इस वक्त अभी क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, या ओवरऑल चेक करेंगे, ठीक है। ओवरऑल देखेंगे हम, जेंडर स्पेसिफिक नहीं, आपका पूरा ध्यान एनर्जीज पे होना चाहिए, ठीक है। सो, चलो चेक करते हैं। शफलिंग के दौरान चाहूँगी कि आप अपने पार्टनर का ध्यान करें। यूनिवर्स मुझे बताएं, जो मेरे व्यूवर्स ये रीडिंग देख रहे हैं उनके पार्टनर उनके बारे में या ओवरऑल क्या सोच रहे हैं इस वक्त, इस वक्त की एनर्जी यानी कि इस क्षण की एनर्जी। timeless reading है, जिस भी समय देख रहे हैं ये उसके लिए ही वैलिड होगा। यूनिवर्स मुझे बताएं, उसी क्षण के लिए, उसी समय के लिए वैलिड होगा। यूनिवर्स मुझे बताएं कि इनकी फीलिंग्स क्या है, इस वक्त क्या सोच रहे हैं। मेरे जो व्यूवर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनके पार्टनर की फीलिंग्स या वो क्या सोच रहे हैं मुझे इस वक्त बताएं। Envy, door to personal healings and happiness, sixth chakra, archangels, वाह ये भी बढ़िया कार्ड आया है। So Metatron, okay. So overall मैं इसको क्लैरिफायर के साथ निकालूंगी। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है जिनसे आप डील कर रहे हैं वो लिब्रा, एक्वेरियस, gemini भी हो सकते हैं। एंड काफ़ी हद तक मुझे दिखाई दे रहा है कि um, ये जो भी पर्सन है इनका मंगल बड़ा बलवान है, ठीक है। मंगल की मंगल के ग्रह इनके बहुत ज़्यादा तेज़ी से बलवान है, सूर्य भी हो सकता है इनका बलवान है। ओवरऑल आपको खैर ये शायद भाषाओं में नहीं समझ में आएगी तो मैं आपको साइंस बताती हूँ। लिब्रा, एक्वेरियस, gemini मुझे दिखाई दे रही है और जो भी ये रीडिंग देख रहे हैं पॉसिबिलिटीज़ है, आपको पिजन्स बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं या वाइट कलर इस वक्त आप लोगों ने पहना हुआ है, क्योंकि इशारा मुझे बार बार एंजल्स का ये है कि जिन्होंने वाइट पहना है उन्हें थोड़ा ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है इस रीडिंग पर, हो सकता है ये आपके लिए है, ठीक है। सो यूनिवर्स मुझे एनवी का कार्ड क्लैरिफाई करें। नाइन ऑफ कप्स, वाह। और बताएं जिनसे आप डील कर रहे हैं वो Cancer, Scorpio, Pisces, Libra, Aquarius, Gemini हो सकते हैं, ओके। सो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन इस वक्त बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है कि उनके अंदर किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा चिंता चल रही है और किसी चीज़ को लेकर वो बहुत इनसिक्योर और जेलस फील कर रहे हैं। ये स्पेशली मुझे आपके प्रति होता हुआ दिखाई दे रहा है। इन्हें लग रहा है आप लाइफ में बहुत जल्दी आगे बढ़ गए हो, यानी कि आप इजीली मूव ऑन कर गए हो, आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो गए हो, यानी कि आपने टाइम लगाया ही नहीं। तो बहुत ज़्यादा इनको इस बात की क्यूरियोसिटी जाग गई है जिसमें ये सोच रहे हैं कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है, इतना फास्ट कैसे हो गया यार, मेरा प्यार में इतना आसानी से कैसे भूल गई या कैसे भूल गया। इनके अंदर किसी तरीके की इनसिक्योरिटीज़ आते हुए मुझे दिखाई दे रही है। और बताएं एक सेकेंड ना, मुझे काफ़ी हद तक दिखाई दे रहा है ये पर्सन जो भी हैं ये किसी सिचुएशन में बहुत बैडली स्टक हैं और खुद को स्टक या तो कह सकते हैं कि महसूस कर रहे हैं, थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है या घर की कोई स्थिति ऐसी है जिसमें खुद को बहुत फंसा हुआ और कैद महसूस कर रहे हैं। ये कैद बोलते हैं ना, ये तोड़कर आपके पास आने की कोशिश करने करने के बारे में सोच रहे हैं, कोई उड़ान भरना चाहते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी पिजन्स जो हैं फ्लू कर रही हैं, फ्लाई कर रही हैं, ठीक है। तो मैं आपको बाद में थोड़ी देर में थोड़ा रिफ्लेक्शन कम करके दिखाती हूँ। सो मुझे काफ़ी हद तक दिखाई दे रहा है आपके पर्सन जो हैं इस वक्त इस स्थिति में आ चुके हैं जहाँ पे वो बहुत ज़्यादा ऐसा महसूस कर रहे हैं कि अरे यार कहाँ फंस गया या कैसी ज़िंदगी है वाली, बोलते हैं ना अपनी ज़िंदगी को रोते हुए ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं वाली हालत में कई हद तक मुझे दिखाई दे रहा है कि ये सब वो चीज़ें घटती चली जा रही है जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, यानी कि आप कुछ चीज़ें डेफिनेटली मैनिफेस्ट कर रहे हो, आपकी इच्छा के अनुसार होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आप बोलोगे कि दीदी हमने ये नहीं चाहा कि वो दुख महसूस करें या तकलीफ में आए, बट कहीं ना कहीं ये रियलाइजेशन और ये जो सोच विचार है वो बहुत ज़रूरी है, वरना वो आपकी कदर नहीं समझेंगे। यूनिवर्स और बताएं मुझे इनके एनर्जीज़ के बारे में और बताएं, एनवी के कार्ड को क्लैरिफाई करें। यस yes, मुझे लग रहा है ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में बहुत ज़्यादा बिजी हैं और बहुत ज़्यादा अपने घर वालों को या किसी पे फोकस कर रहे हैं, किसी को प्रायोरिटी दे रहे हैं। बच्चे हो सकते हैं, इनके पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आपके या इनके बच्चे हैं या आप या ये मैरिड हैं, पॉसिबिलिटीज़ क्योंकि बच्चों की या मदर की मुझे दिखाई दे रही है बहुत स्ट्रांगली। और कई हद तक कोई चीज़ को लेकर मतलब इनके यहाँ इनके घर वालों को लग रहा है कि ये परफेक्टली ठीक है, फाइन है, सब कुछ अच्छा जा रहा है, हैप्पी हैप्पी है, सब कुछ अच्छा माहौल है, बट कहीं ना कहीं ये अंदर से ना बहुत ज़्यादा खुद को स्टक महसूस कर रहे हैं। बोल रहे हैं, सोच रहे हैं कि कैसे माहौल में हूँ यार, कैसे निकलूँगा, कहाँ कैसे आपको अप्रोच करूँ, क्योंकि इनकी आपसे बातचीत हो नहीं रही है और आप अपनी लाइफ में बहुत नॉर्मल चलने लगे और ये बात से ये डिस्टर्ब हो रहे हैं। इनको लग रहा है ऐसे कैसे इतनी आसानी से, तो इनके अंदर क्यूरियोसिटी जागी है जहाँ पे ये आपसे सवालों के जवाब ढूंढते हुए दिखाई दे रहे हैं। यूनिवर्स मुझे डोर टू पर्सनल हीलिंग का कार्ड क्लैरिफाई कर दें। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन आज़ाद होना चाहते हैं और ये उड़ना चाहते हैं आपके साथ। तो यूनिवर्स मुझे बताएं और इनके बारे में। हील कर रहे हैं खुद को, काफ़ी हद तक हीलिंग रिक्वायर्ड है या आप हील हो गए हो इस बात से बहुत परेशान है। मैंने कहा था ना किसी के सूर्य की एनर्जी, मुझे सन की एनर्जी बहुत दिखी है। पॉसिबिलिटीज़ ऑफ रिकन्सिलेशन, क्योंकि ये पर्सन बहुत ज़्यादा आपके बारे में जिस तरीके से सोच रहे हैं, ये आपसे वापस मिलना चाहते हैं, आपके साथ समय बिताना चाहते हैं और आपको याद कर रहे हैं। आपसे लास्ट टाइम जब बात हुई थी उस उस क्षण को याद कर रहे हैं। अरे मैंने देखा वीडियोज़ थोड़ी ब्लर हो गई, उस क्षण को याद कर रही है। देखिए ये सन की एनर्जी है, होता है बीच बीच में कभी क्लिक हो जाता है और बटन ध्यान नहीं जाता है मेरा। सो, काफ़ी हद तक मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन उस समय को याद कर रहे हैं जहाँ पे सब ज़्यादा हैप्पीनेस थी, आपके साथ वो खुश थे, आप थोड़ा जल जलसी फील करते थे, आप इनसिक्योर होते थे, थोड़ा ये होते थे, एक दूसरे के साथ जो आप लोग मोमेंट स्पेंड करते थे, जो वक्त अच्छा बिताया उसके बारे में वो बहुत ज़्यादा सोचते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। सन की एनर्जी मुझे ये बताती है कि पर्सन आपके साथ रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं, यानी कि मिलना चाहते हैं, आपसे बातें करना चाहते हैं, अपनी बातों को शेयर करना चाहते हैं, अंदर से वो क्या फील कर रहे हैं वो आपको एक्सप्रेस करना चाहते हैं कि वो, क्योंकि वो किसी और को एक्सप्रेस नहीं कर सकते, वो किसी और को बताना नहीं चाहते या चाहती, लड़का लड़की कोई भी हो सकते हैं, आपका ध्यान सिर्फ ये एनर्जीज पे होना चाहिए। ओके, द सन का कार्ड क्लैरिफाई करें।
कोई खुशखबरी हो सकता है, आ सकती है, क्योंकि इनकी तरफ से कोई मैसेज या कॉल आने की पॉसिबिलिटीज़ मुझे बहुत स्ट्रांगली दिखाई दे रही है। काफ़ी लोगों के लिए डिफर करेगा। यस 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 डेफिनेटली मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई खुशखबरी आ सकती है। ये पर्सन आपको अप्रोच करना चाहते हैं, इन्हें लग रहा है आप अपनी लाइफ में बहुत हैप्पी हो गए हो, आप अपनी लाइफ में मस्त रहने लगे हो, आप काफ़ी हद तक जो मुझे लग रहा है सेल्फ लव के पाथ पे चले हो। आप ये देख सकते हो पिजन, आप इसको लव कर रहे हो, ओवरऑल आप एक अच्छे माहौल में इर्द गिर्द घूम रहे हो और ये कई हद तक इस बात से परेशान है। इनको लग रहा है कि आप अपनी लाइफ में मज़े में रहने लगे और ये चीज़ इनको बहुत ज़्यादा खाई जा रही है और उसके कारण इनकी लाइफ में इर्द गिर्द सब कुछ अच्छा होकर भी ये हैप्पी नहीं है, ये अनहैप्पी है, बहुत ज़्यादा उदास, अपसेट, और इनको ना इनकी दिल की धड़कनें बहुत मुझे ऐसा लग रहा है तेज़ हो रही है, इनको डर लग रहा है बहुत ज़्यादा, किसी तरीके का डर इनके अंदर मुझे दिखाई दे रहा है। यूनिवर्स और बताएं इनके बारे में। बहुत ज़्यादा इनके अंदर इनसिक्योरिटीज़ हैं, बहुत ज़्यादा प्यार बढ़ रहा है इन, अरे बाप रे, ये जो भी जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं पॉसिबिलिटीज़ है वो एक्शन लेंगे, क्योंकि इनके कार्ड्स में मुझे ट्रैवलिंग भी दिखाई दे रही है। हो सकता है आप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, या हो सकता है कि ट्रैवल करके ये कहीं से गए हैं या आ रहे हैं या आ रही हैं, कोई ट्रैवलिंग मुझे दिखाई दे रही है। तो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि ये सडनली आपके सामने आ सकते हैं, कुछ सवालों के जवाब मांगेंगे आपसे, जिसमें वो डेफिनेटली ये पूछेंगे डायरेक्टली इनडायरेक्टली कि यार इतनी जल्दी मूव ऑन कर लिया, मतलब इतना ऐसा कौन मिल गया था, किससे इतना याराना था, मतलब इनको वो लग रहा है, इनको लग रहा है कोई लाइफ में आपके आ गया है इसलिए आप इतना आसानी से मूव ऑन कर गए, या आप चाहते थे दिल से कि ये रिश्ता टूट जाए जिससे आप खुश रह सकें। यस, आपने शुरू शुरू में रोना धोना ज़रूर किया होगा, बट अभी जो आपकी स्थिति है ना वो ऐसा लग रहा है कि जैसे आप बहुत हैप्पी हो और ये इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। इनको लग रहा है कि यार ये तो इनके ईगो पे आ गया है, ऐसा देख, देखो ये लग रहा है इनके ईगो पे आ गई ये सारी चीज़ें। इनको कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है, कोई मुझे भूल कर आगे कैसे बढ़ सकता है, ये इनको हैंडल ही नहीं हो रहा है। सिक्स चक्रा को क्लैरिफाई करें, इनका मुझे ऐसा लग रहा है कि इंट्यूटिव पावर बहुत स्ट्रांग है, या हो सकता है कि आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिसपे कुछ इंट्यूशन के लेने देने, या तो मेडिटेशन बहुत ज़्यादा कर रहे हो, पूजा पाठ में आपका मन बहुत लग रहा है, या आपके इंट्यूशंस बहुत स्ट्रांग होंगे। हो सकता है कि आपको पहले से ही पता है कि आपके पर्सन आने वाले हैं, और या ये आपके पर्सन है जो जेलसी के नाम पर इतना सारी चीज़ें इंट्यूटिव कर, इंट्यूटिव पावर लगा रहे हैं, जहाँ पे ये सोच रहे हैं कि आप शायद किसी और के साथ कहीं बंद ना जाओ और ये देरी ना कर दें, इसलिए ये घाई घाई में आपको तुरंत अप्रोच करने के बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। यूनिवर्स सिक्स चक्रा को क्लैरिफाई करें। ओके, यस, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वापस आपके सामने आकर कोई प्रपोजल या कोई अप्रोच आपको देना चाहते हैं। सिक्स ऑफ पेंटिकल का एनर्जी है जो कि मुझे कहता है कि ये किसी तरीके का अप्रोच मैं थोड़ा लाइट ना डल कर देती हूँ ताकि आप लोगों को दिखे। सो, काफ़ी हद तक मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है किसी तरीके का अप्रोच इनकी तरफ से आ सकता है, क्योंकि ये आपसे बात करना चाहते हैं, किसी मदद के थ्रू आ सकते हैं, कोई फाइनेंशियल हेल्प कर सकते हैं, या ऐसा दिखा सकते हैं कि देखो मैं कितना अच्छा इंसान हूँ, मैं कितनी मदद करता हूँ सबकी, मैं कितना अच्छा सोचता हूँ और आपके बारे में भी मैं कितना अच्छे फीलिंग्स रखता हूँ। या आपको ये ऐसे कुछ बताएंगे कि इन्होंने कोई दान धर्म का काम किया है जो कि बहुत अच्छा काम किया है, कोई चैरिटेबल वर्क के बारे में आपको डिस्क्राइब करेंगे।
उसके बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि इन्होंने जो भी चीज़ें अच्छी अच्छी की है ना, ये आपसे डिस्कस करना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं। देखा पता है मैंने इसके साथ ये किया, इसके लिए मैंने वो किया, मतलब एक होता ना कि क्यूरियोसिटी रहती है कि मेरे को सब शेयर करना है। इनको आपके साथ सब शेयर करने की आदत है और कई हद तक यही इसके बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। और बताएं यूनिवर्स, काफ़ी स्ट्रांगली मुझे लग रहा है ये जो भी हैं ये आपको लेकर बहुत स्ट्रांगली फील कर रहे हैं इस वक्त, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। कोई शादी या इवेंट आने वाला है, पॉसिबिलिटीज़ हैं, कोई इवेंट या एनिवर्सरी, कोई बर्थडे आने वाला है जिसके बारे में ये सोच रहे हैं। और स्ट्रांगली मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि पॉसिबिलिटीज़ है कि ये शादी करने के बारे में आपसे सोच रहे हैं, कोई अब कमिटमेंट देने के बारे में, या आपको ये वाइफ मटीरियल या फादर सॉरी वाइफ मटीरियल या आपको हस्बैंड मटीरियल मानते हैं। इनको ये आपको बहुत अप्रिशिएट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, पर थोड़ा बहुत जलसी भी हो रही है इनको। ऐसा लग रहा है कि अरे ऐसे कैसे आगे बढ़ गए, ऐसे कैसे हो गया, तो इनको ये बर्दाश्त नहीं हो रहा है, आप इतना आसानी से कैसे आगे बढ़ गए हो, हैंडल नहीं हो रहा है, मिर्ची लग रही है। <laughs> सो, काफ़ी हद तक यस मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके पास कोई ना कोई ऑफर है आपको देने के लिए, जो कहीं ना कहीं ये आकर आपको अप्रोच करने वाले हैं। ये ऑफर मुझे काफ़ी लोगों के लिए लग रहा है कि शायद आप लोग एक ही कंपनी में एक साथ काम करते थे, कोई सेम वर्क प्लेस हो सकती है, या पॉसिबिलिटीज़ है कि साथ काम करने का ऑफर होगा, या साथ एक नए घर में रहने का, कोई लिविंग रिलेशनशिप का भी ऑफर हो सकता है, क्योंकि उसके बारे में सोच विचार कर रहे हैं। हालांकि ये एक्शंस का बिल्कुल हम लोग रीडिंग नहीं कर रहे हैं, हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसमें इनके सोच विचार को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, इस वक्त सोच क्या रहे हैं, तो ये इनकी सोच विचार है। जहाँ पे मैं देख रही हूँ कि ये कोई आइडिया लड़ा रहे हैं जिस पे ये सोच रहे हैं ये ऑफर दूंगा तो शायद मान जाएगी या ये मान जाएगा वाली कार्ड्स हैं। लास्ट कार्ड बताते हैं यूनिवर्स, एस ऑफ पेंटिकल का कार्ड लास्ट ऑफर बताएं मुझे क्या है। यस, ये विक्ट्री चाहते हैं आपके साथ, बहुत ज़्यादा दिमाग से चलने की कोशिश कर रहे हैं। इनको कैसे है ना, अब ज़िद आ गई, इनको अब चाहिए बाय हुक बाय क्रुक। काफ़ी हद तक मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है ये आपको पाना चाहते हैं और ये आपको अपने हाथ से जाने नहीं देंगे। और जैसे जैसे आप हाथ से आगे निकलते चले जा रहे हो, आप आगे आगे बढ़ रहे हो ना, इनको ये बर्दाश्त नहीं हो रहा है। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन इनकी तरफ से स्ट्रांगली पॉसिबल है कि इन्होंने शुरू किया, बट कहीं ना कहीं कहते हैं ना, खेल तुमने शुरू किया ख़त्म हम करेंगे, तो खेल इन्होंने शुरू किया ख़त्म आप करने की तैयारी कर रहे हो। आप बोल रहे हो कि ठीक है बहुत हो गया तुम्हारा तमाशा, बहुत तांडव देख लिया तुम्हारा हमने, अब मेरी बारी। और आप जैसे ही आगे बढ़े हो, आप ग्रो कर रहे हो, और उसके बाद इनको प्रॉब्लम होने लगी, इनको लग रहा है ऐसे कैसे आगे बढ़ गए या ऐसे कैसे हुआ, ये इतना फास्ट कैसे हो सकता है, ये बेयर ही नहीं कर पा रहे हैं, जिसके कारण ये बार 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 आपको स्टॉक कर रहे हैं। जेलसी की भावना इनके अंदर तड़पती, वो बोलते हैं ना, बहुत ज़्यादा तड़प इनके अंदर बनती चली जा रही है। ठीक है, हो सकता है कि आपने या तो बहुत ज़्यादा ग्रीन पहना हुआ है, या पॉसिबिलिटीज़ है कि एंजल्स का इशारा है कि आपको ग्रीन पहनना चाहिए, क्योंकि ग्रीन से कुछ ना कुछ कनेक्शन ज़रूर है। मुझे ग्रीन कलर बहुत दिखा है आप लोगों के लिए। सो, अब हम देख लेते हैं आप लोगों के लाइफ पर्पस क्या है। जितने लोगों ने मुझे, बहुत लोगों ने क्वेश्चंस किए हैं कि दीदी हमारा लाइफ पर्पस हमें आइडिया दे दें अगर तो बेटर रहेगा, तो मैं यहाँ पर तीन कार्ड्स निकाल देती हूँ जिसमें आप लोगों का लाइफ पर्पस निकालने की कोशिश की जाएगी। कार्ड्स आप चाहें तो वीडियो पॉज कर कर चुन सकते हैं, ठीक है, वीडियो चाहे पॉज कर ले फिर आप चुनाव करें आपको कौन से कार्ड चुनने हैं, और उसके बेसिस पे हम आपके लाइफ पर्पस डिसाइड करेंगे। वन टू एंड थ्री, ठीक है, ये तीन कार्ड्स हैं आपके लाइफ पर्पस के।
वन टू थ्री इसका कोई टाइम टाइम स्टैम्प पे मैं नहीं डालूंगी डिटेल, आप डायरेक्ट यहीं देख रहे हैं, ठीक है। पॉज करके आप चाहे तो सिलेक्ट कर सकते हैं। वन टू थ्री, ठीक है। मैं शुरू कर रही हूँ वन से। यस, आपके अंदर का डर ख़त्म करो, ये आपका लाइफ पर्पस है। आपके अंदर डर बहुत ज़्यादा है, आप किसी भी परीक्षा को देने में बहुत घबरा जाते हो। जब परीक्षा की घड़ी आती है ना तो आपको कहीं ना कहीं ये लगने लगता है कि शायद सब चीज़ आपके हाथ से खो जाएगी या ये पर्सन निकल जाएंगे या लाइफ में वैसा कुछ भी नहीं होगा जैसा आप एक्सपेक्ट करते हो। यानी कि जब जब आपकी लाइफ में पैसों को लेकर दिक्कत आ जाए या आपको आ, कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है आपके सामने प्यार के मामले में, तो आप बहुत जल्दी घबरा जाते हो। आप सही ना कहीं ना कहीं आप ये मान लेते हो कि आपकी हार हो सकती है या आप इस पर्सन को खो बैठेंगे। तो आप अपने डर का मुकाबला करो, डर का कहीं ना कहीं ज़रूरी है। और आपके अंदर प्यार की भावना बहुत ज़्यादा लेकर आओ। मैं ये नहीं कह रही आपके अंदर प्यार नहीं है, पर आपके अंदर डर इतना हावी है कि आप प्यार के बारे में सोचते ज़रूर हो लेकिन डर डर के, मतलब हर चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा कंसर्न हो जाते हो, बहुत जल्दी डर जाते हो कि यार नहीं नहीं ये शायद मेरे साथ नहीं होगा। तो हमेशा पॉजिटिव आउटकम के बारे में सोचो। अब ये सेकेंड कार्ड देखते हैं, ठीक है। पेशेंस, आपके अंदर एक ठहराव बहुत ज़रूरी है। आपका लाइफ पर्पस है कि आप जो भी चीज़ें कर रहे हैं, आप हो सकता है बहुत ज़्यादा भागदौड़ करने की कोशिश कर रहे हैं, इधर भी भागेंगे उधर भी भागेंगे, रेस्टलेसनेस, इम्पेशेंस, बहुत ज़्यादा आपके अंदर वो वाली एक्टिविटी है जहाँ पर आप बहुत चीज़ों को एक साथ करने की या तो कोशिश करते हो या कोई भी चीज़ को लेकर ओवर थिंकिंग करना शुरू कर देते हो। तो कहीं ना कहीं ये कार्ड आपसे क्लैरिफाई करता है, ये पाइल आपको क्लैरिफाई करता है कि आपको ठहराव की ज़रूरत है, आपको पेशेंस समझने की ज़रूरत है और ये अफर्मेशन बार बार दोहराने की ज़रूरत है। I accept that everything happens in a divine order, मतलब आपको सरेंडर करना है यूनिवर्स को। आप चाहें तो एक शॉर्ट अफर्मेशन अपने लिए बार बार बोल सकते हैं, I surrender to the divine energy, या मैं इस कुदरत को, इस कायनात को या इस ब्रह्मांड को खुद को सरेंडर करता हूँ या करती हूँ, ठीक है। ये बार बार दोहराएं अपने पूरे दिन में, ज़रूरी है आपके अंदर एक ठहराव आना। चाहे तो मेडिटेशन भी कर सकते हैं। Third card, pile number third देख लेते हैं। हेल्थ, हेल्थ को बहुत वैल्यू दो, बहुत ज़्यादा फिजिकल वैल्यू, मतलब क्या कर रहे हो ना आप लोग, इतना ज़्यादा मेंटल पे शायद स्पिरिचुअल पे शायद हो सकता है फोकस कर रहे हो, बट कहीं ना कहीं आपकी बॉडी पे आप फोकस नहीं कर रहे हो, फिटनेस का ध्यान नहीं रख रहे हो, रूटीन पे खा नहीं रहे हो, कोई भी अनहेल्दी लाइफस्टाइल जी रहे हो, अपने सोल को, अपने अपनी बॉडी को साफ़ रखने की कोशिश नहीं कर रहे हो। साफ़ रखना सिर्फ नहाने को नहीं कहते हैं, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि नहा लिया हो गया साफ़, ऐसा थोड़ी ना होता है। आपको हेल्थ का ध्यान देना है, हेल्दी फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ये सब चीज़ें अपनी लाइफस्टाइल में ऐड करना है। अपनी बॉडी को आपको ऑनर करना है, यानी कि अपनी बॉडी को अप्रिशिएट करना है, क्योंकि इस बॉडी में आपका प्यारा सा सोल बसा हुआ है, ठीक है। आपको पता हो अगर तो इंसान की जब बोलते हैं ना मृत्यु हो जाती है तो उसकी बॉडी, उसका सिर्फ शरीर एंड होता है, सोल निकल के दूसरी बॉडी में जाती है, ठीक है। इसका बहुत बड़ा प्रोसेस होता है, आप चाहे तो बहुत सारी ऐसे बाइबल, भगवत गीता, ये सब चीज़ों में पढ़ सकते हैं इसके बारे में, ओके। सो ये होता है कि आत्मा निकल के दूसरी बॉडी में जाती है, इसका एक प्रोसेस होता है। सो जो बॉडी आपको भगवान ने दी है ना, आपको उसकी इज्जत करनी है, उसको पूजना है, उसकी पूजा करनी है। तो आप क्या कर रहे हो, आप अनहेल्दी लाइफस्टाइल जो भी जी रहे हो चल रहा है ठीक है, पर वर्कआउट करो, योगा करो। योगा बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सके तो योगा करो। योगा लाइफ के लिए सबसे स्पिरिचुअल पाथ के लिए सबसे बेहतरीन होता है, ठीक है। तो हो सके तो योगा करो, ये आप लोगों के लाइफ पर्पस है, ठीक है। ये आप लोगों के पाइल के अनुसार है। वो यूजुअली लाइफ पर्पस जो है आपके birthdate के अनुसार भी होते हैं, बट ये मैंने आपको पाइल के अनुसार कुछ समझाने की कोशिश की है, ठीक है। अब मैं last but not but not the least देख लेते हैं आपके पर्सन की तरफ से क्या मैसेजेस वो देना चाहते हैं। बहुत मैसेजेस निकाल लिए। कीप वॉकिंग, तो यस, चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो, आपको चलते रहना है, आगे बढ़ते रहना है। <laughs> तो ये यूनिवर्स का साइन है, बढ़ते रहो। इतना भी नहीं कि चलते रहो चलते रहो घर से दूर निकल जाओ, ऐसा भी नहीं करना, आराम से चलो, मतलब लाइफ में आगे बढ़ो। मई, जुलाई, सितंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट महीने हो सकते हैं। आपको इन महीनों में बहुत फोकस रखना है। हो सकता है इन महीनों में कोई चमत्कार हो आपकी लाइफ में। फीलिंग एग्जॉस्टेड, तो आपके पर्सन को मैंने बताया, मैंने बताया ना, आपके पर्सन जो है बहुत ज़्यादा कैद में खुद को महसूस कर रहे हैं, उड़ना चाहते हैं, तो ये उनकी फीलिंग है, एग्जॉस्टेड फील कर रहे हैं। सोच रहे कैसे निकलूँ भाई, मैं किधर फंस गया हूँ आके, या किधर फंस गई हूँ आके। I feel strong and lucky when you are around me. अब आया तेरे को अक्कल इस बात का। अब आपके पर्सन को ये बात की समझ आई है कि आप जब उनके इर्द गिर्द होते हो तो स्ट्रांग और लकी वो फील करते हैं। आए बड़े बहुत जल्दी समझ जाते हैं यार, बहुत मतलब गाड़ी निकल चुकी है, इंसान आगे बढ़ चुका है, अब इनको रियलाइज़ हो रहा है कि इसका होना कितना ज़रूरी है, मैं तुम्हारे होने से कितना खुद को स्ट्रांग फील करता हूँ। अरे भाई बस न्यू बिगनिंग, तो यस नई शुरुआत तो होके ही रहेगी, आप चाहे ना चाहे न्यू शुरुआत होगी लाइफ में, या इनके साथ या इनके बिना, लेकिन होगी ज़रूर। और या तो ये इशारा है एंजल्स का कि आपको करना है न्यू बिगनिंग, ठीक है, नई शुरुआत करनी है। New love is about to enter. Yes, आपकी लाइफ में एक और लव या तो एंटर कर रहा है या तो इनको जलाने के लिए एंटर कर रहा है, क्योंकि ये जलसी की भावना इनके अंदर बहुत थी। सेकंड लास्ट, फेक आईडी और फेक स्माइल। या तो ये फेक आईडी बना बना कर आपको यहाँ वहाँ अकाउंट पे पूरी नज़र बिठाने की, या बोलते हैं ना टाइम पास कर रहे होंगे, बोलते हैं ना टाइम मिला है तो इधर उधर चेक करने की, फेक आईडी बनाकर आपसे बात करने की, हाय मेरी टा, मैं तुम्हारे बारे में यही सोच रही थी, तुम अच्छी इंसान हो और तुम्हारा बॉयफ्रेंड कौन है, ये वो होता है ना इनडायरेक्टली डायरेक्टली बात करने की कोशिश। तो ये इनडायरेक्टली डायरेक्टली फेक आईडी बनाकर, लड़का लड़की कोई भी हो सकते हैं आपके पार्टनर, बनाकर आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए सोच समझ कर फेक आईडी से, मैं तो बोल रही हूँ अगर वो फेक आईडी है तो उनसे और उल्टा रोमांटिक बातें करो और ज़्यादा फ्लर्ट करो कि आपके पर्सन डर ही जाए, बोले अरे यार ये क्या, ये तो फ्लर्टिंग कर रहे हैं बिल्कुल खुलेआम, तो वो उल्टा ज़्यादा भी ओवर मत कर देना। या तो फेक स्माइल प्रिटेंड कर रहे हैं, झूठी मुस्कान दिखा रहे हैं फेस पर, पर अंदर से टूटे हुए हैं। हाय अंदर अंदर से टूटा मैं। ऑब्स्टेकल will get removed. तो आपसे तो मेहनत हो ना हो, बट एंजल्स आपके लिए झाड़ू ज़रूर लगाएंगे। रास्ते पे जो कांटे बिछे हैं उनके लिए वो खुद झाड़ू लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि वो आपसे कह रहे हैं कि हम तुम्हारे रास्तों के सारे कांटे हटा देंगे, हम पर भरोसा तो करो यार, तुम्हें करना ही क्या है, तुमसे मेहनत तो करने को बोल नहीं रहे, हमें को मेहनत करनी है, बट थोड़ा सा ट्रस्ट तो करना सीखो। सो, ये थी आप लोगों की रीडिंग, उम्मीद करती हूँ काफ़ी क्लैरिटी मिली होगी आप लोगों को। अगर रीडिंग पसंद आई, मस्त वाला लाइक ज़रूर चिपकाएं एंड कमेंट बॉक्स में बताएं कि रिजोनेट हुई नहीं हुई, ठीक है। और WhatsApp करें मुझे इस नंबर पर अगर आपको PERSONAL READING चाहिए। ध्यान रखें PERSONAL READING के चार्जेस लागू होते हैं, PERSONAL READING किसी भी सूरत में फ्री नहीं होती, ठीक है। और यस, मेरे बाकी चैनल्स की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए। इंस्टाग्राम पे अगर फॉलो नहीं कर रहे हो तो माय गॉड, मैं बहुत सारी चीज़ें उसमें डाल रही हूँ, आप मिस कर रहे हो तो डेफिनेटली मुझे जाकर फॉलो करो, आप इंजॉय करोगे, ठीक है। एंड एफर्मेशन ज़रूर सुनो, 21 डेज़ के एफर्मेशन बहुत सारे डाले हैं मैंने, आप लोगों के लिए ही डाल रही हूँ, तो सुनने सुने ताकि आपकी लाइफ में थोड़ा बेटरमेंट आए, ओके। एंड bracelet का तो मैं हर बार बता चुकी हूँ, डीलर का नंबर मैंने डाल दिया, आप वहाँ से निकाल सकते हैं नंबर, उन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो अभी के लिए इतना ही, चलती हूँ मैं, bye bye, take care, love you all, Om Sai Ram.